नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे जीव विज्ञान से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछा जाता है दोस्तों, कक्षा नवीं में, दसवीं में, ग्यारहवीं में और बारहवीं में, ठीक है ना। प्रश्न बनकर आता है कि शुक्राणु और अंडाणु में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो हम देखते हैं इस वीडियो के अंतर्गत शुक्राणु और अंडाणु में अंतर, ठीक है ना। तो मैंने एक तरफ लिख रखा है शुक्राणु और एक तरफ लिख रखा है मैंने अंडाणु। तो पहला अंतर हम देखते हैं, शुक्राणु वृषण से उत्पन्न होते हैं। जो दोस्तों स्पर्म होता है, ठीक है ना, ये वृषण से उत्पन्न होता है, ठीक है ना। यानी कि आपने ह्यूमन बॉडी का एक डायग्राम देखा होगा, चित्र देखा होगा, ठीक है ना। उसमें आपने देखा होगा लिंग, लिंग के नीचे जो दो अंडकोश होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, वृषण कहते हैं। ये जो वृषण होते हैं ना दोस्तों, ये फ्रीजर का काम करते हैं। काय का काम करते हैं? फ्रीजर का, जिसमें ये शुक्राणु सुरक्षित रहते हैं, ठीक है ना। इस वृषण के कारण तापमान सही होता है और तापमान के कारण ये शुक्राणु जीवित रहते हैं आसानी से। आई बात समझ में आपको? जिस प्रकार आप फ्रीज में सब्जियों को रखते होंगे काय के लिए, ताजी रखने के लिए, तो उसी प्रकार शुक्राणु वृषण में ताजा रहते हैं, सुरक्षित रहते हैं और ये वहीं से ही उत्पन्न होते हैं। अब हम देखते हैं अंडाणु। अंडाणु अंडजाय से उत्पन्न होते हैं। जो अंडाणु होते हैं ये अंडजाय से उत्पन्न होते हैं। शुक्राणु पुरुष में से निकलते हैं और अंडाणु स्त्री में होते हैं दोस्तों। दूसरा हम देखते हैं, एक प्राथमिक शुक्राणु कोशिका से चार शुक्राणु बनते हैं। यानी कि एक प्राथमिक शुक्राणु कोशिका से कितने शुक्राणु बनते हैं? चार शुक्राणु बनते हैं। जबकि इधर एक प्राथमिक अंडक कोशिका से एक अंडक बनता है दोस्तों। तीसरा हम देखते हैं, जो शुक्राणु होता है, जो स्पर्म होता है, वो सूक्ष्म होता है, यानी कि आंखों से न दिखने वाला, पतला होता है, लंबा होता है और गतिमान होता है, यानी चल होता है। वो कैसा होता है? गतिमान होता है। फिर देखते हैं हम इधर, अंडाणु अपेक्षाकृत बड़ा, गोल व अचल होता है, यानी कि चलता फिरता नहीं है। ये शुक्राणु तो क्या होते हैं, भगते हैं, ठीक है ना। जैसा आपने देखा होगा ना, गैया का बच्चा पैदा होता है छलांग मारता है, इसी प्रकार ये होते हैं, जबकि ये अचल होते हैं, यानी कि अंडाणु चलते फिरते नहीं हैं। चौथा हम देखते हैं, शुक्राणु का क्या होता है, सिर, मध्य भाग व पूंछ रहती है। यानी जो शुक्राणु होता है वो सिर, मध्य भाग तथा पूंछ में बटा होता है, विभक्त रहता है। जबकि अंडाणु यह इन भागों में विभक्त नहीं रहता, ये गोल होता है, ठीक है ना। कैसा होता है ये? गोल होता है। तो देखिए दोस्तों, ये शुक्राणु है, तो देखिए सिर है, ये मध्य भाग है और ये पूंछ है और ये अंडाणु का आकार है दोस्तों, ठीक है ना।
उम्मीद है आज का वीडियो को पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।